दो अगल्च की दूरी बेहत जरूरी इस बात का आप ध्यान रख्या और मास्क लगा कर ही अपने घर से बाहर निकलें तस्वीरे आप देख रहे थे चहल पहल और जिन्दगी एक बरफर से पट्री पर लोटती भी अलग-अलग हिस्सों में उधर प्रिधार मंतरी नरेंडर मोदी के अधिक्षता में आज भी मंतरी मंडल की बैठक में कई महत्वपोंट फैसले लिये गए हैं जिसमें कठिन दौर से गुजर रहे चोटे और मंजोले उध्योगों को दुरुस्त करने के लिए लोग के प्रस्ताप को मंजूरी दी गई है वहें किसानों को रहत पहुचाने के लिए सरकार ने 14 फस्तों के समर्थन मूल्य को बढ़ा दिया है अल्लाक होते हिंदुस्तान में पहले ही दिन सरकार ने किसानों और उध्योगों के लिए एक और मरहम की किष्ट जारी कर दी है पदानमंतिरी नरेंद्रमोदी के अध्यक्षता में कैबनेट की बैठक हुई किसानों छोटे और मंजोले उध्योगों को लेकर कई बड़े फैसले लिए गए हैं सबसे पहले बात अन्न दाताओं की सरकार ने फैसला लिया है कि 3 लाग तक के लोन पर ब्यास दर में 2 फीजदी की छूड़ दी जाएगी इसके साथ ही खरीफ की 14 फसलों का नियूंतम समर्थन मूल देड़ हुना पढ़ा दिया गया है 31 अगस तक लोन चुकाने वाले किसानों को 4 फीजदी ब्यास ही देनी होगी क्रसी लागत एव मूल आयोग की जो रिकमेंडेशन है 14 फसलों के लिए वो आ गई है मंद्री परशद के समक्ष विचारा धिन थी और आज मंद्री परशद ने उनको अपनी सुईकरती प्रतान कर दी है जिसे धान को देखेंगे तो लागत का 50% अधिक मुनाफे को ध्यान में रखते हुए 1868 यह घोसित की गई है लॉगडॉम के बीच बुरी तर परभावित हुए छोटे और मंजोले उद्योगों को उबारने के लिए सरकार बड़े पैकेज के साथ सामने आई है कमजोर उद्योगों को बारने के लिए 4,000 करोड का फंड, MSME के छोटे सेक्टर में टर्नोवर सीमा 50 करोड, मजबूत MSME के 15% एक्विटी खरीदने की योचना नितिन गटकरी ने कहा कि MSME की मजबूती से निर्यात बढ़ेगा 25,000,000 MSME के पुनर गठन की उम्मीद है अब जो प्लाइंट एंड मशनरी में इन्वेस्मेंट होगी एक्विप्मेंट में, वो इन्वेस्मेंट 50 करोड तक रहेगी, जो 20 करोड की गोशनाती वो 50 करोड हो गई और जो टर्नोर था, जो 100 करोड हुआ था, वो 2500 करोड रुपे हो गया तो इसके कारण में सेमी को काफी बड़ी वहात मिल जाएगी लॉक्डाउन की वज़ा से रेडी पट्री वालों की कबर तूट गई है 66 दिन की बंदी से बेहाल लोगों को राहत देने के लिए सरकार ने 10 हजार तक लोन देने का फैसला लिया है आनन्द पतेल डिल्ली आज तक